गुड इवनिंग सभी को। <clears throat> ओके तो आगे बढ़ते हैं। कल जो हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि लास्ट वीक में किन कौन से तीन चैप्टर्स अपने कंप्लीट हुए हैं, अब नेक्स्ट वीक आप थ्री नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर अपना फोकस करोगे और उन्हीं नेक्स्ट थ्री चैप्टर्स के ऊपर प्रैक्टिस करोगे। फर्स्ट है बीएमआई, बीएमआई और सेक्टर की मार्किंग के ऊपर बेसिकली इसके ऊपर बताया हमने। फिफ्थ है आपका स्टॉक सिलेक्शन। बहुत बार ऐसा होता है कि फिफ्थ चैप्टर का यूज करते हुए ही हम स्टॉक्स देते हैं आप लोगों को। ब्रेकआउट जब तक नहीं होगा तो नहीं होगा, लेकिन अगर ब्रेकआउट होगा तो मूव दिखाएगा। और सिक्स है trend आइडेंटिफिकेशन। तो ये तीन चैप्टर्स हैं जो कि नेक्स्ट वीक आप लोगों को पूरी तरह से देखोगे। इसके अलावा कुछ नहीं। बाकी जो लास्ट वीक में आप लोगों ने काम किया था वो तो है ही, उसके ऊपर कल डिस्कशन सारा का सारा हम लोगों ने कर लिया था। बस ये याद रखना कि लास्ट थ्री वीक में जो जो भी आपने जिस भी तरह की प्रैक्टिस की है ना, उसको बंद मत कर देना, धीरे धीरे साइड बाय साइड उसको देखते रहना, लेकिन फोकस आपका इन तीन चैप्टर्स पर पूरी तरह से होगा। कल याद होगा कि हम अपोलो का चार्ट अपना ये ओपन करके रखे हुए थे, सॉरी अपोलो एप्पल का। एप्पल के अंदर एक बेसिक से इसका एक नेचर होता है अपोलो का, इस फिर अपोलो आ रहा है। बेसिक नेचर एप्पल, ये सब क्या चीजें हैं देखिए, जितने भी स्टॉक्स हैं आपके सबका अपना अपना एक बेसिक नेचर होता है। जरूरी नहीं है एप्पल जैसे चलता है टेस्ला भी वैसे ही चलता हो, जरूरी नहीं है। एप्पल का देखिए हम आपको एक एग्जांपल दिखाते हैं। नाइन फिफ्टीन की कैंडल हम कितना भी इसको बैक कर लें, कितना भी बैक टेस्ट कर लें, आप चलिए यहाँ से करते हैं। नाइन फिफ्टीन की कैंडल जिधर भी ब्रेकआउट होगी most of the time Apple का मोमेंटम उस दिन उसी तरफ रहता है, जिस भी तरफ नाइन फिफ्टीन की कैंडल का ब्रेकआउट हो गया। देखिए यहाँ पर अगर हम लोग करेंगे ना तो ये चला जाएगा, वो गया। फर्स्ट टाइम सबसे पहली बार जिधर volume प्राइस का ब्रेकआउट हो जाएगा ना, सिर्फ उधर ही देखना, जिधर भी ये ब्रेकआउट मार देगा आपको उस साइड में कुछ ना कुछ मोमेंटम ये दिखाएगा जरूर, जिधर भी कर देगा। नाइन फिफ्टीन की कैंडल यहाँ पर आ, सात सात पाँच ये वाली कैंडल है, यहाँ पर फिर से गया, पहले ड्राइंग्स रिमूव कर देते सर, यहाँ पर देखिए ये फिर से गया, इसने पहले अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, फिर ये नीचे की तरफ गिर गया। लेकिन बेसिकली जब आप देखोगे ना एप्पल जिधर भी ब्रेकआउट मारेगा आपको मोमेंटम कहीं ना कहीं वो उस साइड के दिखा देगा और अच्छा मोमेंटम दिखाएगा। जो अपनी ओपनिंग की कैंडल है, ब्रेकआउट के बाद में देखिए ब्रेकआउट ब्रेकआउट मोमेंटम आपको दिखेगा। जिस भी तरफ ये नाइन फिफ्टीन की कैंडल का ब्रेकआउट मारेगा ना, आपको अच्छा मूव उस दिशा में प्राइस करता हुआ दिख जाएगा। काफी मतलब अगर उसने ब्रेकआउट किया है तो उसी दिशा में प्राइस आपको एक अच्छा मोमेंटम करता हुआ दिखेगा, कुछ ना कुछ मूव आपको मिलेगा जरूर। फिर से आप देख लो, आपका ये है कैंडल, सात बजे की एक्चुअली कैंडल होती है ये वाली, जिस भी तरफ प्राइस आपका गिरेगा। ये क्या होता है, ये एक बेसिक नेचर है। बहुत से ऐसे स्टॉक्स आपको मिलेंगे जिसका आप एक तरह से देख करके वो स्टॉक अपनी ही तरह का मोमेंटम कुछ उसका अपना खास होता है। ये चीज हम इसलिए आपसे डिस्कस कर रहे हैं। आज भी देख सकते हैं नाइन फिफ्टीन की कैंडल को किधर ब्रेकआउट मारा है, ऊपर की तरफ। यहाँ पर भी देखिए प्राइस का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ गया। अभी हम इस एक कैंडल को ही मार्क करके बैठे हुए हैं, सात बजे की कैंडल जो इसकी स्टार्टिंग कैंडल है। बहुत ज्यादा हद तक चांस ऐसा लग रहा है हमको कि ये वाला जो एक एरिया था ये एक रेजिस्टेंस का पॉइंट था, क्योंकि कल मार्केट इसी लेवल से नीचे की तरफ गिर गई थी। अब अगर इसको साइडवे होना है ना तो या तो इस लेवल से ये साइडवे हो जाए, या फिर अगर रिजेक्शन दिखाना है तो इस लेवल से रिजेक्शन दिखा करके नीचे गिर जाए।
ये अपोजिट डायरेक्शन की दोनों चीजें हुई कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ अगर जा रहा है, अगर प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है तो ये दो तरह के मोमेंटम्स मार्केट शो नहीं करेगी। जैसे कि ये साइडवे, अगर साइडवे होगा तो इस रेंज के अंदर ये साइडवे हो जाएगा, या फिर अगर इसको ऊपर की तरफ नहीं जाना, नीचे की तरफ गिरना ना, तो यहीं से ये एक रिजेक्शन कैंडल बना दे और कहिए कि यहीं से नीचे की तरफ गिर जाए। और अगर ऊपर निकलना तो ये दो तरह के मोमेंटम्स नहीं। प्राइस हमारे इस लेवल के ऊपर 170.90 इस लेवल के ऊपर एक रेजिस्टेंस फॉर्म करके, एक स्विंग फॉर्म करके अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो मूव कंटिन्यू होगा, लेकिन यहाँ से ऐसा नहीं कि एकदम से प्राइस बिल्कुल इस तरह का मोमेंटम दिखा, तो मुश्किल है, कह नहीं सकते, कुछ फिक्स नहीं है। लेकिन जो एक नॉर्मल कंडीशन की मार्केट है कि एक रेजिस्टेंस को प्राइस ऐसे ही ब्रेक नहीं करता, आपको यहाँ पर एक volume की भी जरूरत पड़ेगी, एक अच्छा खासा volume यहाँ पर देखने को मिलेगा क्योंकि कल का हाई ब्रेक करना है तो वॉल्यूम्स में भी ऐसा है कि यहाँ पर वॉल्यूम्स आने चाहिए, volume आएगी तो यहाँ पर देख लीजिएगा कि आप मोमेंटम आपको आज पूरा मतलब एक या डेढ़ बजे तक प्राइस का मोमेंटम उसी जगह पर होते हुए दिखाई पड़ेगा। अब देखिए रिजेक्शन ऊपर की तरफ से दिखने लग गए, है ना। यही वो एक एरिया है जहां से आप देख रहे हो कि प्राइस के अंदर जो मोमेंटम्स है वो यहाँ पर शो हो रहे हैं। अच्छा, इससे फ़ायदा क्या होगा? अभी देखिए दो चीज़ें हमने आपको बताई हैं। एक तो ये जो नेचर वाली हमने बात बताई, कोई भी स्टॉक जब आप देख रहा हो, हो सकता है आप में से सभी लोग अक्सर सब लोग ये सारी चीज़ें देखते हो। मारुति का है, अब देखिए हम अगर मारुति को ओपन कर लें, मारुति जिस दिन चलता है ना उसका वन साइड मूव रहता है, जिस भी साइड जिस भी दिन उसको दिखाना होगा। ये देख रहे हैं मारुति को हमने ट्रेड किया था कब? कल के दिन शायद ट्रेड किया था, हाँ इलेवेंथ ऑफ अगस्त को ट्रेड किया था। अब प्राइस बिल्कुल एक दिशा में नीचे की तरफ बस गिरा है, अपने इस लेवल का, इस रेंज का इसने ब्रेकआउट किया, हालांकि एंट्री यहाँ पर थी, इस लेवल का ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस सीधे मेरा गिर गया, सीधे गिर, एक दिशा का मोमेंटम। कभी भी ये देखिए जब इसको गिरना होगा ना तो एक साइड का मोमेंटम दिखाएगा और बहुत स्पीड से गिरेगा, पूरे दिन ये गिरता रहेगा, गिरता रहेगा, गिरता रहेगा, गिरता रहेगा। ये मारुति का है, आप जस्ट डायल का देखोगे, देखोगे तो उसका पता चलेगा, एक्सिस आईसीआईसीआई बैंक का देखोगे तो उसका पता चलेगा। कोई भी स्टॉक जब आप देखो ना तो इसलिए हमने आपसे बोला था कि कुछ स्टॉक्स अपने फिक्स कर लो शुरुआत में, जब फॉर्मेशन हम आपको रैक्स लाइन वगैरह बता रहे थे और आवली टाइम फ्रेम पर काम करना हम जब बता रहे थे, तब हमने आपसे ये सारी चीज़ें कही थी कि कुछ स्टॉक्स को फिक्स करके अपने पास रख लो, जैम कर लो कि उन्हें हमें देखना ही देखना है, जिससे कि उस स्टॉक के आप आदी हो जाओगे। वो स्टॉक आप देखोगे, देखो कोई स्टॉक आपके पास हो ना हो, वो स्टॉक हमें देखना ही देखना है। ये काम सभी लोग करो। तो कुछ स्टॉक्स फिक्स कर लो, जरूरी नहीं आप आठ दस ही फिक्स करो, दो से शुरुआत करो, दो स्टॉक देखो लेकिन उनको रोज देखो, डेली देखो, कोई एक पॉइंट पकड़ने की कोशिश करो। एक ही स्टॉक काफी होता है आपके लिए कि भरपूर प्रॉफिट आप एक ही स्टॉक से निकाल लोगे अगर उसके अंदर आपने सारी चीजें देख ली। इसलिए इस पॉइंट को जरूर याद रखना, ध्यान रखना। दूसरा आपका आ, क्या था, एक पॉइंट और था, हाँ स्विंग्स का। अब देखिए कल क्या हुआ था, कल के मार्केट एक लो एक हाई और यहां से सीधे मेरा प्राइस नीचे की तरफ डंप हुआ। अभी हमने बताया ना कि वहां ये एक प्राइस का रेजिस्टेंस पॉइंट है, अगर प्राइस को गिरना ना तो इस लेवल से इसके अंदर रिजेक्शंस देखने को मिलेंगे हमें।
आवरली का आप बताने वाले थे लेकिन बताया नहीं। अच्छा अनिकेत, आवरली का आपको बताया नहीं हमने? हाई के ऊपर हाई और लो के हाई और लो, ये क्लोजिंग पॉइंट्स वगैरह ये सारी चीजें थी, ये बताई नहीं थी आपको हमने? ये हुआ, ये स्विंग। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, प्राइस जब नीचे की दिशा में आपका गिरता है, जब भी प्राइस आपका किसी एक मोमेंटम में गिरेगा, गिरते वक्त प्राइस अपना सपोर्ट ब्रेक करता है, Low high low high low high low. क्या किया इसने? ये नीचे की दिशा में गिरा, मतलब इसने सपोर्ट को ब्रेक किया, सपोर्ट को ब्रेक किया, ये समझ रहे हैं? अब यहाँ से जब प्राइस को ऊपर की तरफ जाना होगा, क्योंकि यहाँ से तो ये नीचे गिरा ना, अब ऊपर की तरफ अगर जाना तो इस लेवल से ही प्राइस हमारा सपोर्ट लेता है, ये वाला एरिया है ना। इसका ध्यान रखना, कोई भी ट्रेड ये सिलेबस के अंदर नहीं मिलेगा आपको, कोई भी ट्रेड जब हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं, छोटे-छोटे ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको कि हम नजरअंदाज नहीं कर सकते, इन्हें हमने मतलब देखना ही देखना है। दो कैंडल्स के बारे में हम आगे चल करके आपको बताएंगे कि प्रीवियस डे में उन दो कैंडल्स का क्या रोल प्ले होगा। कोई भी ट्रेड जब हम एग्जीक्यूट करते हैं तो उन दो कैंडल्स को देखते ही देखते हैं, है ना। रिकी, आज के क्लास का टॉपिक देखिए, कल भी हमने बताया था और आज फिर से हम बता रहे हैं कि आज हमें एक काम करना था। नेक्स्ट वीक आपको जिन दो, जिन चैप्टर्स की प्रैक्टिस करनी थी उसके बारे में हमें बताना था। वन टू थ्री हमने लास्ट वीक देख लिया पूरी तरह से। अब नेक्स्ट वीक हमें तीन चैप्टर्स और देखने जिसके बारे में भी हमने आपको बताया, stock selection, trend identification, support resistance, BMI और सेक्टर, ये तीन चैप्टर्स थे। इन्हीं तीन चैप्टर्स की प्रैक्टिस करनी। और हमने क्या बोला था आपसे कि जब तक हम अपने इन चैप्टर्स को पढ़ नहीं लेंगे हम एक भी कदम आगे नहीं बढ़ेंगे। आपका काम उनको देखना और क्लास में जब हम आएंगे तो उसके ऊपर ही डिस्कशन करेंगे, जो भी आपके डाउट्स वगैरह होते हैं उनको ही क्लियर करेंगे। इसके अलावा एक स्टेप भी आगे बढ़ेंगे नहीं। अभी जो पॉइंट्स हम बता रहे हैं एक तरह से आप इसको एडिशनल समझ सकते हो कि जो स्विंग्स हो गया, इन स्विंग्स को देख रहे हैं, अभी एग्जाम्पल एक दो देंगे। इसके अलावा और कोई पॉइंट्स में डिस्कस करने नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अभी रुक जाए, अभी क्यों हैंड राइज वगैरह, जो पॉइंट्स हम समझा रहे हैं उसको देख लीजिए, उसके बाद में हैंड राइज करिएगा। डिस्टर्ब हो जाता है पूरा, जो चीज़ हम समझाना चाह रहे हैं वहां से दिमाग हट करके आपके हैंड राइज वगैरह पर चला जाता है। हम टॉपिक छोड़ करके अभी आपके क्वेश्चंस का आंसर करें। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ था, जो जिस तरह से भी हमने ड्राइंग्स बनाई थी, फिर से इसको क्रिएट करते हैं। एक ये लो, अगेन लो, फिर से प्राइस का एक ये लो, एक ये हाई, और फिर मार्केट हमारी नीचे की दिशा में गिर गई। मतलब यहाँ से फिर अभी कोई बहुत बड़ा मोमेंटम हुआ नहीं, सीधे यहाँ तक हम मार्क कर सकते हैं इसको। तो देखिए कल क्या हुआ था, एक जो हमारा स्विंग बना था कल के सेशन में वो ये वाला था, और दूसरे जो स्विंग्स थे वो कहीं ना कहीं ये तीनों ही हम इसको मान सकते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा दूरी पर नहीं है, पास पास में ही है। तो यहाँ पर हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। मतलब कल प्राइस ने इन तीन रेजिस्टेंस को फॉर्म किया, इनको फॉर्म किया। जब कल मार्केट हमारी गिरी थी तो यहीं से एक तो पॉइंट ये हाई पर गई और यहाँ से नीचे की तरफ गिर गई। कल प्राइस हाई पर गया और नीचे की तरफ गिर गया, फिर हाई, फिर से नीचे, ये और ये नीचे, मतलब कि ये रेजिस्टेंस पॉइंट हो गए ना हमारे।
अब अगर प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ जाता है तो क्या ये सपोर्ट पॉइंट्स हमारे एग्जिस्ट करते हैं मार्केट में? मतलब क्या ये सपोर्ट पॉइंट एग्जिस्ट करते हैं या नहीं? क्योंकि कल के सेशन में ये रेजिस्टेंस था। अब अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो क्या प्राइस हमारा सेम लेवल से रेजिस्टेंस ले सकता है? और नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पर बन रहा है हमारा? ऊपर की दिशा में। यहाँ से प्राइस गिरा था ना, एक ये वाला यहाँ से गिरा है, ये रेजिस्टेंस लेवल है। अब प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है तो अभी जैसा हमने बताया था कि प्राइस जब मेरा नीचे की तरफ गिर रहा है तो ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करेगा, नीचे की तरफ गिर रहा है सपोर्ट को ब्रेक करेगा। वैसे ही जब प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है, ऊपर की दिशा में जाना, तो ये क्या करेगा? रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट करेगा। करने चाहिए ना, ये, ये और ये। क्या ये हमारे जब हम कह रहे हैं कि प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, रेजिस्टेंस ब्रेक करना चाहिए, तो क्या ये मेरा रेजिस्टेंस लेवल है? रेजिस्टेंस लेवल है। अगर इसको भी ब्रेक कर दिया मार्केट ने तो क्या इसके ऊपर जा सकता है? समझ रहे हैं? अभी देखिए एक चार्ट हम लोग देख रहे थे कल, एप्पल के अंदर हमने एक लेवल मार्क किया था 915 का, ये वाला। कल प्राइस जब हम लोग क्लास में थे अपनी, तो जब शायद हमने क्लास ओपन ही की थी तभी इसकी, इसके लेवल्स का ब्रेकआउट हुआ था। इसके बाद से फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया नहीं, वो वहां से नीचे की तरफ ही गिरता रहा, मतलब कि एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो गया। और यहीं कहीं एक एग्जाम्पल हमको दिखा था आपका, अ, मारुति में था या फिर, हाँ ये वाला, इस Price Action को देखिए आप, इस वाले Price Action को मारुति में जो कल के दिन फॉर्म हुआ था, क्या हुआ था यहाँ पर आपका एक हाई, एक ये लो, एक ये हाई। अभी हमने क्या बताया कि प्राइस को अगर नीचे की तरफ गिरना है तो ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करते हुए गिरेगा। क्या कल मारुति ने यहाँ से एक हाई से नीचे की दिशा में जब ये गिराया तो क्या इसने एक सपोर्ट फॉर्म किया यहाँ से? ये 920। अब 920 की कैंडल को जरा आप रीड करो, कैसे हम लोग इसको पढ़ पाएंगे। अगर 920 की कैंडल का सपोर्ट, इसको अगर हम एक सपोर्ट मानते हैं तो देखिए क्या एप्पल का और इसका Price Action आपको सेम लग रहा है, ये वाला और जैसा कि कल हुआ था यहाँ पर एक लो प्राइस ऊपर और फिर यहाँ से नीचे की तरफ ये एक सपोर्ट बना, वो गिरा नहीं गिरा ये अलग बात है। यहाँ पर एक ये सपोर्ट प्राइस अप साइड की तरफ और यहाँ से नीचे की दिशा में। अब हुआ क्या है एक्चुअली कि प्राइस ऊपर की तरफ तो गया है, ऊपर की तरफ गया, बट हमारे ये वाली जो कैंडल है 920 की कैंडल जिसने अपना स्विंग बनाया, इसके हाई तक नहीं गया। इस वाली लाइन को डिलीट, इसके हाई तक प्राइस नहीं गया। किया क्या है इसने कि यहाँ से लो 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 कैंडल्स ने अपने लोज ब्रेकआउट कर दिए, है ना। कैंडल्स के जितने भी लोज वगैरह थे ये सारे के सारे ब्रेकआउट हो गए हमारे। और एट द एंड आकर के मार्केट ने क्या किया है, 920 की कैंडल का लो ब्रेक कर दिया। और जैसे ही लो ब्रेक हुआ प्राइस सीधे मेरा नीचे की तरफ गिर गया। कल एप्पल में क्या हुआ था, एक इस एक कैंडल ने लो बनाया था, प्राइस ऊपर की तरफ गया। अब अगर नीचे की तरफ आ रहा तो ये मेरा एज अ स्विंग काम करना चाहिए, ये वाला जो पॉइंट है। यहाँ से नीचे की तरफ देखिए मार्केट गई तो ये गिर गई है। दोनों से ही हम लोग क्या चीज समझ सकते हैं कि जिस तरह से ये वाला लेवल मेरा एक सपोर्ट था, क्योंकि जब प्राइस ऊपर है तो यही लेवल मेरा सपोर्ट बनेगा, वैसे ही एप्पल में जब ये वाला लेवल है मेरा तो यही मेरा सपोर्ट बनना चाहिए। अब अगर ये सपोर्ट है तो मार्केट को क्या करना होगा कि अब अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है, ऊपर की दिशा में जाना है, तो ये एज अ रेजिस्टेंस वर्क करेगा ना, तब मार्केट क्या कर सकती है कि हमारे इस लेवल के ऊपर सपोर्ट लेकर के ये ऊपर की तरफ चली जाए। और नियरेस्ट रेजिस्टेंस पॉइंट्स कौन से इसके, nine eight nine four seven. अगर मार्केट एक trend में रहती है, अच्छा trend में रहना भी जरूरी है, हो सकता है कि प्राइस यहाँ पर आए और ये साइडवे हो जाए, तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ब्रेकआउट करती रहेगी और लास्ट में कुछ मिलना कुछ नहीं है। एक दिशा में trend करना जरूरी है। अब अगर ये trend करती है तो प्राइस अपने इस सपोर्ट को रेजिस्टेंस में कन्वर्ट करके, क्योंकि नीचे की तरफ है ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट, अब ये रेजिस्टेंस आपका सपोर्ट की तरफ वर्क करना चाहिए और यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम। अच्छा एक चीज, दूसरा, अगर हम चाहते हैं कि प्राइस फ्यूचर में मेरा इस तरह से वर्क करेगा, तो क्या यहाँ पर हम लोग ये देख सकते हैं कि पास्ट में क्या यहाँ पर सेम लेवल ने वर्क किया है या नहीं किया है। जब आपको इसे टेस्ट करना हो तो आप हिस्टोरिकल डाटा एक बार रीड करो। हम लोग क्या चाहते हैं, वॉल्यूम्स को तो चलिए हम ऑफ कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। हम लोग क्या चाहते हैं कि प्राइस में जब यहाँ पर एक सपोर्ट बन रहा है और इस सपोर्ट को ब्रेकआउट करके प्राइस बना नीचे की तरफ गिर गया, बाई करना है तो क्या यही सपोर्ट जब तक प्राइस बना नीचे तो रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस को जैसे ही ब्रेकआउट कर देगा तो सपोर्ट बन जाएगा। मतलब हम चाहते हैं कि इस लेवल से हमें बाई करना है। हिस्टोरिकल डाटा अगर हम रीड करते हैं, अगर हम हिस्टोरिकल डाटा रीड करते हैं तो क्या यहाँ पर हमें सपोर्ट्स मिलते हैं? आप लोग इस चीज को देखो कि क्या हमारी इस लाइन पर सपोर्ट्स लिए हैं। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, हमने देखा, हमने नहीं देखा था चार्ट को, लेकिन आप यहाँ पर देख करके क्या समझो, क्या सेम लेवल वो है कि जहाँ पर प्राइस ने हाँ सपोर्ट लिए थे। चलते चले आओगे ना, आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे कि जिस लेवल से आप वर्क करना चाह रहे हो एक्चुअली मार्केट में वो लेवल्स वर्क कर रहे हैं। यहाँ से मार्केट ऊपर गई है, सेम लेवल से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा और फिर यहाँ से ये ऊपर की तरफ गया और यहीं से ये नीचे की तरफ गिर गया। अब फिर से अगर इसको ऊपर की दिशा में जाना है तो आप देख लीजिएगा मारुति का triple eight one point four zero level mark करके अपने पास रख लो। सिर्फ मारुति का ही नहीं, कोई भी स्टॉक हो, हम मारुति के एग्जाम्पल से मारुति को एग्जाम्पलेट करके बाकी के स्टॉक से मोमेंटम को समझाना चाह रहे हैं कि जो lower lows higher lower low lower high और हायर हाई हायर लोज का जो कॉन्सेप्ट है किस तरह से काम कर रहा है। अभी धीरे धीरे जब हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो ये सारी चीजें रास्ते में पड़ती चली जाएंगी, तो और थोड़ा सा समझाएंगे, फिर और थोड़ा सा समझाएंगे, है ना? इस तरह से क्लियर होता चला जाएगा आपको। ये लेवल मार्क करके रख लो, देखो कि यहाँ पर होता क्या है, और इसी मेथड से बाकी और भी जो अगर आपको स्टॉक्स लगते हैं तो उनको मार्क करके रख लो, है ना? देखो कि यहाँ पर लेवल्स वर्क किस तरह क्या होता है। यहाँ पर देखिए स्विंग लगा, फिर से प्राइस ने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा दिया, मतलब यहाँ से प्राइस हमारा गिरा है ये नीचे की तरफ, और फिर से देखिए इसने यहाँ पर एक स्विंग लगा दिया। क्या हो सकता है अब अगर मारुति, अब तो फिलहाल चार दिन तक मार्केट तो बंद ही है, सोमवार को भी शायद बंद है और मंगलवार को भी बंद है। न्यू ईयर है शायद किसी कम्युनिटी का, तो जैन कम्युनिटी शायद कुछ ऐसा ही है, कि न्यू ईयर है और आपका मंडे को तो इंडिपेंडेंस डे है और सैटरडे संडे तो छुट्टी हो है ही है, तो चार दिन तो मार्केट बंद ही है, तो आराम से एंजॉय कीजिए चार दिन। उसके बाद में जब मार्केट ओपन होती है तो आप देखिएगा, हाँ फारसी न्यू ईयर, जी जी इरफान सर, फारसी न्यू ईयर, ये ये अपना एक स्विंग पॉइंट हो गया <clears throat> और एक ये स्विंग पॉइंट हो गया। अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है ना तो अपने इन रेजिस्टेंस को प्राइस सपोर्ट में कन्वर्ट करके ऊपर की दिशा में जाएगा। और इसका आप जो एग्जांपल देख सकते हो कि यहाँ पर देखिए प्राइस नीचे की तरफ गया, मतलब इन्हीं लेवल से नीचे की तरफ गया था। आज एप्पल ने क्या किया है, उसी लेवल से प्राइस ने सपोर्ट लिया ना, जो चीज अभी हम आपको समझा रहे हैं। यहाँ पर देखिए मारुति के थ्रू एप्पल ने भी वही काम किया, सेम प्राइस हमारा अप डाउन, ये एक रेजिस्टेंस बना, प्राइस ने आज उसी रेजिस्टेंस पर सपोर्ट लिया और अप साइड का ब्रेकआउट मार दिया, मतलब अपने स्विंग का ब्रेकआउट मार दिया और प्राइस इस वक्त अपने सेकंड रेजिस्टेंस पर। समझ रहे हैं ना? इस तरह से कोई भी स्टॉक हो, कोई भी एनालिसिस हो आपकी, जो अभी ये क्वेश्चन किया था शायद आपका रिकी ने, रिकी जी ने, कि टॉपिक क्या है, ये टॉपिक है। कोई भी स्टॉक आप ओपन करो, प्रीवियस डे के स्विंग्स को मार्क करो, स्विंग हाइज और लोज को मार्क करो और देखो कि नेक्स्ट डे में किस तरह के मोमेंटम्स मार्केट हमें शो करती है, किस तरह से आपके जो प्राइस के लेवल्स हैं वर्क करते हैं। हमने कहा था ना कि प्राइस का जो प्रीवियस डे का हाई है, जरूरी नहीं कि एक बार में ऐसे प्राइस ब्रेकआउट मार दे, हो सकता है यहाँ से आपका साइडवे हो और अगर नीचे गिरना तो नीचे गिर जाए, ऊपर की तरफ जाना तो प्राइस को अपने स्विंग्स के ब्रेकआउट मारने होंगे ऊपर की तरफ, और जब तक स्विंग के ब्रेकआउट नहीं पड़ता तो या तो मार्केट साइडवे या गिर सकती है अगर इसने अब नीचे की तरफ कुछ मोमेंटम हमें शो किया तो। समझ रहे हैं? कोई भी स्टॉक हो, किसी भी सेगमेंट को जब आप देख रहे हो ना, ऐसे ही देखो, बहुत हेल्प मिलेगी आपको, इससे बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है ना। तो काम करते हैं, क्लास हम लोग यहीं पर क्लोज करेंगे। इसके बाद में आपके जो नेक्स्ट वीक आपका काम है, ये सारा का सारा हमने आपको समझा ही दिया है, उसको आप देखिएगा, चैप्टर्स की प्रैक्टिस करते रहिएगा। बाकी ये सारी चीज़ें अभी जो हम बता रही है एडिशनल है, इसका भी अभ्यास आप करते रहिएगा, क्योंकि ट्रेड एग्जीक्यूशन का जब सेशन आएगा तो बहुत छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं ना, इसका आप यूज करोगे और आप ही को फायदा होगा इसका। इसको सभी लोग पढ़ते रहिएगा। और अब्दुल, अब्दुल जी क्या क्वेश्चन है आपका? जी अब्दुल सर, जी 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 बोलिए।
हेलो सर। हाँ हाँ सर गुड इवनिंग सर।
जी जी जी
सर मैं दस मिनट लेट हो गया था सर इस वजह से। सर जो अभी आपने बताया है ये हाई स्विंग हाई स्विंग लो यही है ना सर? इसी की प्रैक्टिस और जो आपने बताया है तीन क्लास की वो उसकी प्रैक्टिस करनी है सर।
हाँ यही है। हाँ बस बस वही चीज़।
ओके यही पूछना था। Thank you thank you.
okay Mayank ji mic unmute कीजिए।
सर प्री- सर ये पूछना था सर प्रीवियस डे का हाई लो बहुत इंपॉर्टेंस रखता है क्या? और first five first five minute जो ओपनिंग कैंडल रहती है उसका हाई लो उसका भी बहुत मैटर करता है क्या?
बिल्कुल रखता है। फर्स्ट फाइव मिनट के बारे में, फर्स्ट फाइव मिनट के बारे में हम बात नहीं करें।
इंपॉर्टेंस है।
प्रीवियस डे का जो हाई और लो होता है ये इंपॉर्टेंट होता है।
प्रीवियस डे का हाई लो।
जी हाँ,
और सर ये जो बताएँ आप कि जिस दिन खुले मार्केट तो फाइव मिनट में जो लो रहता है वो स्विंग बनाता है, उसको भी स्विंग काउंट करते हैं। तो फर्स्ट
जरूरी नहीं है ये भी, जो चीज़ हमने इसको सही से समझिए, जरूरी नहीं कि सभी स्टॉक्स के अंदर ऐसा हो।
जैसे यहाँ पर आपको एक एप्पल के थ्रू इसने स्विंग बना दिया है, बहुत से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि स्विंग नहीं बनाएँगे। नाइन फिफ्टीन की कैंडल है ना, ये बहुत बार ऐसी बनेंगी जो कि स्विंग्स क्रिएट नहीं करेंगे।
हाँ।
तो कहाँ पर क्रिएट कर रही है हमें बस समझना होगा। सभी स्टॉक्स में अगर आप देखोगे सभी क्या स्विंग बना रही है, तो सभी स्टॉक्स में जो फर्स्ट कैंडल है वो स्विंग नहीं बनाएगी, सारे स्टॉक्स स्विंग नहीं बनाएँगे आपके।
और सर ये स्विंग को भी लेके बहुत कंफ्यूजन रहता है सर कि जब तक स्विंग लो टूटता नहीं है स्विंग हाई बोलते नहीं है।
हम्म। हम्म।
सर ये चीज मतलब कोई को भी उठा के स्विंग्स नहीं कह देते हैं सर स्विंग लो स्विंग हाई मतलब
बिल्कुल नहीं, किसी भी पॉइंट को मतलब ऐसे उठा करके स्विंग नहीं बोल देंगे। जैसे ये एक कैंडल आपकी बन गई, एक यहाँ से अब हम क्या करते हैं कि ये आपका लो पॉइंट ये हो गया, अब आप मार्क करो, इस तरह से आप मार्क करते चले जाओगे।
यस सर।
अच्छा, स्विंग्स को मार्क करने का एक तरीका होता है, प्रीवियस अभी नहीं, इसका एक पूरा सेशन ही लेंगे हम आपको। स्विंग्स मतलब मार्क किस तरह से करोगे ना, हम इसका पूरा सेशन लेंगे, या नेक्स्ट वीक का जो सेशन होगा ना उसमें पूरा सेशन लेंगे, तो स्विंग्स के ऊपर ही डिस्कशन करेंगे।
वही सर वही बहुत कंफ्यूजन क्योंकि जब तक लो नहीं तोड़ता है सर वो उसको स्विंग काउंट करते नहीं है।
हम समझ रहे हैं, हम समझ
हाई मतलब काउंट मतलब ऐसे तो सर चार्ट में खाली स्विंग्स ही दिखते रह जाता है फिर अगर मतलब मतलब बहुत कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है।
बहुत ज्यादा कंफ्यूजन नहीं, ये शब्द गलत है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन नहीं। बहुत से चार्ट इजी भी तो होते हैं, क्या जरूरी है कि सभी चार्ट बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड ही हो?
हाँ। हाँ ये
क्या ही जरूरी है? जो कॉम्प्लिकेट आपको लग रहा है ना उसको छोड़ दो, जो इजी लग रहा है उसके ऊपर काम करो। सबसे पहला रूल होता है, जो कॉम्प्लिकेट लग रहा है जबरदस्ती उसको एनालाइज करने की कोशिश मत करो। अब जैसे मारुति का आप कल का चार्ट देख लो, क्या आपको किसी भी एंगल से कॉम्प्लिकेट लग रहा है? किसी भी एंगल से?
नहीं सर।
आज का देख लो मारुति, क्या कॉम्प्लिकेशंस किसे कहते हैं ये आज के चार्ट ने आपको बता दिए। समझ पा रहे हैं? ये होता है कॉम्प्लिकेट चार्ट।
ये यस
जब आप इसको सॉल्व करने बैठोगे तो सर दर्द करेगा, छोड़ दो ना इसको, कोई सिंपल सा चार्ट पकड़ो।
<laughs> यस सर ये रेंज में आ गया पूरा।
हाँ, तो दोनों ही तरह की मार्केट, जो आपको लग रहा है सिंपल है सिंपल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करो, आसान होगा आपके लिए। जो लग रहा है कॉम्प्लिकेटेड है उसको छोड़ दो। बाकी अभी हमने बताया कि स्विंग के ऊपर जो नेक्स्ट वीक आपकी क्लास होगी ना, तो हम सिर्फ एक स्विंग के लिए ले लेंगे।
ओके सर।
काफी सारे डाउट्स में भी क्लियर हो जाने चाहिए।
जी सर ये सर बहुत डाउट है इसमें।
ओके मयंक जी, इरफान साहब माइक अनम्यूट कीजिए।
हाँ, सर जी सॉरी डिस्टर्ब किया था आपको मैं व्हाट्सअप किया था इवनिंग पे।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बोलिए इरफान साहब।
आ, क्या नहीं सर वो फिर से मैं यूट्यूब का आ, वीडियो देख लिया आपका वो फिर मेरा डाउट क्लियर हो गया सर। क्या- वो स्विंग जो लगा रहता ना सर डेली टाइम फ्रेम पे मार्किंग वहाँ से नहीं आ, उससे पहले जो trend आया रहता वो मार्किंग के ऊपर के ऊपर क्लोज होने के बाद trend चेंज होगा ना सर वो मार्किंग के लिए कंफ्यूज हुआ था थोड़ा।
अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा,
स्विंग स्विंग से मार्किंग नहीं करना है वो कंफर्म कर लेना था
हाँ, नहीं उससे नहीं होगा वो। क्लोजिंग के बाद हम लोग ये जो मार्किंग्स हैं लाइंस को शिफ्ट तभी।
हाँ। जी जी सर वो कंफर्म देख लिया सर वीडियो फिर से मैं।
Okay Okay Irfan साहब वेलकम।
Thank you sir thank you sir.
अमित माइक अनम्यूट कीजिए। जी अमित बोलिए।
हाँ, सर सॉरी सर, वो क्लास के टाइम में डिस्टर्ब कर दिया आपको।
हम्म।
अ, सर वो आज का सर माइंड ट्री जो एक स्टॉक है ना, वो एक बार खोलेंगे आप? जो आज सिखा है ना, वो ऐसे ही फॉर्म हो रहा था, तो मैं उसी चीज को बोलने के लिए तभी हैंड रेज किया था।
हाँ हाँ।
एक बार खोलेंगे क्या माइंड ट्री? मतलब आपने अभी जो सिखाया है ना, लगभग ऐसा ही मैंने सुबह से देख रहा था मैं उसको, तो आ- अभी आप सिखाए तो मुझे वो वाला याद आ गया।
हम्म।
स्विंग पे स्विंग ब्रेक करते करते वो पूरा नीचे आ रहा था एकदम।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है।
आपने जो बोला था वैसा ही हो रहा था पूरा। सुबह से मैंने वही देखा, मतलब यही है तो।
ये है ना, अब ये आपका क्या बनेगा, ये आपका सपोर्ट बनेगा एक तरह से, ये स्विंग बन गया, बिल्कुल सही है।
हम्म।
अब यहाँ पर देखिए 915 की कैंडल यहाँ पर तो इसने स्विंग बना दिया, बट क्या 915 की लो ने स्विंग बनाया? नहीं, लो ने स्विंग नहीं बनाया। यहाँ पर जो स्विंग क्रिएट किया वो हमारी 930 की कैंडल ने क्रिएट किया।
अभी जब सर यहाँ से टर्निंग होगा तो हमें इसी मार्किंग को एज ए सपोर्ट देखना पड़ेगा, वही तो।
हम्म। सपोर्ट, हाँ, प्राइस जब नीचे तो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस को जैसे ही वो ब्रेक करके करेगा ना तो वो सपोर्ट। आप देख लीजिएगा बड़े बड़े मोमेंटम जो आपको देखने को मिलेंगे, ज्यादातर जो मूवमेंट्स होंगे ना वो आपको इस लेवल से मिल जाएंगे।
हाँ, सर इसी के हम्म, ठीक है सर, वही इसीलिए फोन किया था।
चलिए ओके मैं सो गुड नाइट सभी लोग, जितने भी पॉइंट्स बताएं आराम से उसको प्रैक्टिस करिएगा, देखिएगा, और नेक्स्ट वीक हम लोग वापस से मिलते हैं, ठीक है।
ठीक है सर।
आराम से 4 दिन का हॉलीडे, सभी लोग एंजॉय कीजिए। गुड नाइट, गुड नाइट सभी लोगों को, गुड नाइट।